हेलो दोस्तों, Goods study class में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को शेयर करें, ताकि जो हम लोगों का 3 दिन में पूरा ग्रामर कवर करने का लक्ष्य था वो भी आसानी से पूरा हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो हेल्पफुल हो सके। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम लोग पढ़ेंगे समास के बारे में, क्योंकि समास अभी बाकी है और समास के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। देखिए समास जो है, अब उसका डेफिनेशन वगैरह आप लोगों के पेपर में नहीं पूछा जाता है। समास के जो प्रकार होते हैं उसी के बारे में एग्जाम्पल दिया रहता है और पूछ दिया जाता है कि कौन सा समास है। तो हम समझ लेते हैं कि कौन कौन से समास हम लोगों को पढ़ने हैं अपने सिलेबस में। अपने सिलेबस में चूँकि समास 6 प्रकार के बताए गए हैं, तो इन्हीं 6 प्रकार के समासों को हम लोगों को पढ़ना है। कौन कौन समास है? अव्ययीभाव समास है, द्वंद्व समास है, द्विगु समास है, अव्ययीभाव समास है, द्वंद्व समास है, द्विगु समास है, कर्मधारय समास है, उसके बाद तत्पुरुष समास है। तो तत्पुरुष के बाद कर्मधारय, द्वंद्व, बहुव्रीहि, द्विगु, बस यही है। 6 समास हैं हमारे सिलेबस में। 6 समास दिए गए हैं। कौन कौन दिए गए हैं? बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास, और द्विगु समास के बाद कर्मधारय समास, कर्मधारय समास के बाद तत्पुरुष समास, और तत्पुरुष समास के बाद अव्ययीभाव समास। यही 6 समास हम लोगों को पढ़ने हैं। तो देखते हैं कि उदाहरण किस किस प्रकार के पूछे जाते हैं और किस समास की परिभाषा क्या होती है, इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे साफ तौर से लिखा गया है कि समास के प्रमुख रूप से 6 भेद होते हैं। समास के कितने भेद होते हैं? 6 भेद होते हैं। समास के प्रमुख रूप से 6 भेद होते हैं। समास के प्रमुख रूप से 6 भेद होते हैं। और 6 भेद कौन कौन से हैं? देखिए 6 भेद कौन कौन से हैं? अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास। और ये पूछा नहीं जाता है कि कहाँ से लिया गया है, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया है भट्टोजी दीक्षित की सिद्धांत कौमुदी में तत्पुरुष समास के भेद को कर्मधारय का भेद द्विगु समान को बताते हैं, अतः अनुसार समास 4 प्रकार का ही होता है, क्योंकि कर्मधारय का भेद जो है वो द्विगु के समान बताया गया है। तो भट्टोजी दीक्षित के अनुसार है, लेकिन ये पूछा नहीं जाता है। आप लोगों में पूछा क्या जाता है? अव्ययी भाव समास। देखिए अव्ययी भाव समास क्या होता है? अव्ययी भाव समास होता है, इसका सूत्र तो अब याद करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतना समय हमारे पास नहीं है कि हम सूत्र याद करते फिरें। देखिए सबसे पहले जिस समास में पूर्व पद का अर्थ प्रधान होता है, यानी कि बाद वाले पद का जो अर्थ है वो प्रधान होता है, मुख्य होता है, उसे हम अव्ययी भाव समास कहते हैं। इस समास में पूर्व पद अव्यय होता है। पूर्व पद जो होता है वो क्या होता है? अव्यय होता है। अब उदाहरण समझ लेते हैं कि पूर्व पद जो होता है वो अव्यय किस प्रकार होता है। देखिए अब उदाहरण कौन कौन सा है, जैसे यहाँ पे लिखा गया उदाहरण अधिहरि, इसमें क्या लिखा गया है? अधिहरि। तो इसमें जो हरि है वो उत्तर पद है, और अधि जो है वो क्या है? अधिहरि में जो हरि है वो उत्तर पद है और अधि जो है वो अव्यय है। अब देखिए अध्यात्म में आत्मा जो है वो क्या है? उत्तर पद है, और आद्य जो है, आध्या वो क्या है? आध्या जो है आत्मनि, यहाँ पे लिखा गया आत्मनि, तो ये जो है हम लोग का पूर्व पद है। अधिगोपम यहाँ पे दिया गया है, तो गोप इसमें जो है वो उत्तर पद है और अधि जो है वो क्या है? पूर्व पद है। अब यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे लिखा गया है उपगंगम, तो गंगा नदी के समीप, तो उपगंगम में गंगा जो है वो मुख्य शब्द है, उत्तर पद है, और उप जो है वो क्या है? उप जो है पूर्व पद है। तो इसी प्रकार के उदाहरण आप लोगों के पेपर में पूछे जाने की प्रबल संभावना है। एक दो उदाहरण और भी देख लेते हैं हम कि किस किस प्रकार के उदाहरण हम लोगों से पूछे जाते हैं अक्सर परीक्षाओं में। तो देखिए एक दो उदाहरण हम और देख लेते हैं। पूछा जाता है, इन सभी उदाहरणों में कोई ऐसा नहीं है कि पूछा जाता है आप लोगों के हाई स्कूल के पेपर में। हाई स्कूल के पेपर में ज़्यादा भारी नहीं पूछा जाता है, आसानी पूछा जाता है। इसमें पूछा जा सकता है, क्या पूछा जा सकता है? देखिए प्रत्यक्षम पूछा जा सकता है, प्रत्यक्षम पूछा जा सकता है, प्रत्येकम पूछा जा सकता है, प्रतिगृहम पूछा जा सकता है, प्रतिदिनम पूछा जा सकता है, प्रतिजनम पूछा जा सकता है, प्रतिदिशम पूछा जा सकता है, यथाशक्ति पूछा जा सकता है, यथा बलम पूछा जा सकता है, यथा बुद्धि, यथा समयम पूछा जा सकता है। चूँकि ये मोस्ट मोस्ट है, आपके हाई स्कूल के जो किताबें हैं ग्रामर की, उसमें भी ये शब्द दिए गए हैं, यही शब्द दिए गए हैं। कौन कौन शब्द दिए गए हैं? देखिए कौन कौन शब्द दिए गए हैं। प्रत्यक्षम दिया गया है, प्रत्येकम दिया गया है, प्रतिगृहम दिया गया है, प्रतिगृहम दिया गया है, प्रतिदिनम दिया गया है, प्रत्यर्थम दिया गया है, प्रतिजनम दिया गया है, प्रतिदिशम दिया गया है, यथाशक्ति, यथाबलम, यथा समयम और यथा बुद्धि भी दिया गया है। और कौन कौन से शब्द हैं जो अक्सर आपसे पूछे जा सकते हैं? तो यथा ज्ञानम यहाँ पे एक शब्द है, तो यथा ज्ञानम भी आपसे पूछा जा सकता है। और इसमें कौन कौन से उदाहरण हैं? तो इसमें जितने उदाहरण सब दिए गए हैं ये पूछने लायक नहीं है, ये पूछा जा सकता है। आजीवनम में कौन सा समास है? तो आजीवनम में कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास। अब यहाँ पे जितने दिए गए हैं इसमें देख लेते हैं, तो इसमें कोई पूछा जाने वाला नहीं है आप लोगों के सिलेबस में। आप यदि नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स में आप कोशिश करिए कि इन 6, 7, 8, 10 समासों को आप दोहराते रहें, क्योंकि इसी में से आप लोगों को पूछने जाने के प्रबल संभावना है। अब देखिए हम बात करते हैं तत्पुरुष समास की। जो दूसरा समास है तत्पुरुष समास, इस समास की प्रधानता क्या होती है? देखिए जिस समास में उत्तर पद का अर्थ प्रधान होता है, उत्तर पद का अर्थ क्या होता है? प्रधान होता है, यानी कि बाद वाला जो पद होता है वो क्या होता है? प्रधान होता है। तो उस समास को हम बोलते हैं तत्पुरुष समास। और तत्पुरुष समास की एक विशेषता होती है कि तत्पुरुष समास जो होते हैं उसमें कारक चिन्ह का लोप होता है, यानी कि कारक चिन्ह उसमें क्या होती है? छिपी रहती है। और कारक चिन्ह कैसे छिपी रहती है? देखिए, क्योंकि जब हम इसका पढ़ेंगे एग्जाम्पल तो एग्जाम्पल में आसानी तौर से लिखा गया है, यहाँ पे लिखा गया है। देखिए उदाहरण हम देखते हैं कि कारक चिन्ह कैसे छिपा रहता है। कारक चिन्ह जो होते हैं वो कैसे छिपे रहते हैं। देखिए कृष्ण आश्रित यानी कि कृष्ण आश्रित यानी कृष्ण का आश्रय लिया हुआ, कृष्ण का आश्रय लिया हुआ, तो का क्या है? कारक चिन्ह है। का क्या है? कारक चिन्ह है। शरण में आया हुआ, तो में क्या है? कारक चिन्ह है। तो शरणागत भी हो गया, शरणागत यह पूछा जा सकता है। लोकातीत पूछा जा सकता है आपके पेपर में। और क्या पूछा जा सकता है? ये सभी जो दिए गए हैं इतना भारी हमें नहीं लगता है कि आपके परीक्षा में पूछेगा। आपसे पूछा क्या जा सकता है पेपर में? आपसे पूछा जा सकता है मातृदिशा पितृदिशा पूछा जा सकता है, ज्ञानहीन पूछा जा सकता है, नेत्रहीन पूछा जा सकता है, आचार निपुण पूछा जा सकता है। और क्या पूछा जा सकता है? और आपसे पूछा जा सकता है, इसमें देख लेते हैं हम, इसमें पूछे जाने लायक कुछ नहीं है, कुछ नहीं है तो आगे देख लेते हैं, आगे इसमें से क्या पूछा जा सकता है। अब देखिए ये पूछा जाता है क्योंकि आपके बुक में भी, ग्रामर का जो बुक है उसमें भी ये पोर्शन सबसे अधिक दिए गए हैं। विद्यालय पूछा जा सकता है, हिमालय पूछा जा सकता है, राजसेवक, राजपुरुष, राजकुमार, राजपुत्र पूछा जा सकता है, राजमाता, राजदशरथ, दशरथ पुत्र, देव पूजा, कृष्ण मुख नंदन यह पूछा जा सकता है, गंगा जलम पूछा जा सकता है, देव मंदिरम पूछा जा सकता है, देव मंदिरम को भी पूछा जा सकता है, देव मंदिर जो दिया, राष्ट्रपति पूछा जा सकता है, प्रजापति पूछा जा सकता है, सेनापति पूछा जा सकता है, पशुपति पाठशाला पूछा जा सकता है। और ये आपके पेपर में भी जो ग्रामर की बुक है उसमें भी लिखा हुआ है। पुरुषोत्तम पूछा जा सकता है। तो कोशिश करिए कि जितने हम एग्जाम्पल बता रहे हैं उसको आप क्या करिए, एक जगह नोट करते चलिए। नोट करते चलेंगे तो दोहराने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। गुरु भक्ति पूछा जा सकता है, गुरु भक्ति पूछा जा सकता है, युद्ध निपुण पूछा जा सकता है। इसके बाद ये जो दिया गया है इसमें से कम ही पूछता है, क्योंकि हाई स्कूल का एग्ज़ाम है और हाई स्कूल के एग्ज़ाम में ज़्यादा उल्टा पुल्टा नहीं पूछता है। देखिए कुपुत्र पूछा जा सकता है, कुपुरुष पूछा जा सकता है, प्राचार्य पूछा जा सकता है, विपक्ष तो नहीं पूछा जा सकता है, कुंभकार, दिनकर, सूर्य, ये सब नहीं पूछा जाता है, इतना भारी नहीं पूछता है। अब देखिए चूँकि आपके हाई स्कूल के एग्ज़ाम की बात है तो हाई स्कूल के एग्ज़ाम की बात है तो एक और हम बुक देख लेते हैं। इस बुक में भी तत्पुरुष समास के उदाहरण दिए गए हैं। तत्पुरुष समास के कौन कौन से उदाहरण दिए गए हैं जो पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं। यहाँ पे लिखा गया है कृष्णाश्रित। यहाँ पे कौन कौन से उदाहरण लिखे गए हैं, देखिए यहाँ पे उदाहरण लिखे गए हैं कृष्णाश्रित, सुखातीत, गरुड़ा, गजारूढ़, शरणागत, सुख प्राप्त, भयपात्र, ये पूछा जाता है। नेत्रहीन, मास पूर्व, पादखंज, गुण मिश्रम, हरित्रात, यह भी पूछा जा सकता है। और सबसे ज़्यादा प्रबल संभावना है पूछने की, ये पूछा जाता है सबसे ज़्यादा। इसमें जो दिया गया है ये कम ही पूछता है, लेकिन ये पूछा जाता है सबसे ज़्यादा। राज पुरुष, प्रजापति, देव, मंदिर, मूर्ति पूजा, विद्यालय, हिमालय अक्सर पूछा जाता है। राजपुत्र और ये सभी उदाहरण जो है वो अक्सर पूछे जाते रहते हैं, क्योंकि इसमें से पूछने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो यहाँ पे लिखा गया है शरणगत, ये भी पूछा जाता है, कूपपतिता भी पूछा जाता है, बंधन मुक्ता भी पूछा जाता है, सुख प्राप्त भी पूछा जा सकता है। ये सभी जो समास है वो तत्पुरुष समास है। देव पुरुष, अश्वपतित, वाक कलह, मास पूर्व, दानपत्रम, धनार्थ, विद्या प्राण्य, रणकुल, यह रणकुशला जो है वो अक्सर पूछे जाते रहते हैं। तो उम्मीद कर रहे होंगे कि तत्पुरुष समास आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं कि अगला समास हम लोगों का कौन सा है। देखिए अगला समास जो है तत्पुरुष समास के भेद यहाँ पे दिया गया है, तो उससे हमें मतलब नहीं है, हमें पढ़ना है कर्मधारय समास। कर्मधारय समास वह समास होता है जिसका पहला पद क्या होता है, विशेषण होता है। क्या होता है? पहला पद क्या होता है? विशेषण होता है। अब उदाहरण हम देख लेते हैं कि उदाहरण में विशेषण किस किस प्रकार के हो सकते हैं, इसमें दिया गया है। देखिए उदाहरण में क्या दिया है, कृष्ण सर्प यानी कि काला सर्प, तो विशेषता बता रहा है काला। नीलोत्पलम यानी कि नीला है जो उत्पल, तो क्या है नीलोत्पलम। मधुर फलम, मधुर है जो फल, वो क्या है मधुर विशेषता बता रहा है कि मधुर है। पुरुष जो श्रेष्ठ है तो श्रेष्ठ विशेषता बता रहा है। महान है जो देव, यानी कि महान क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है। महानदी तो नदी जो महान है। महापुरुष तो इसमें विशेषता बता रहा है। सुंदर देश, सुदेश, सु मतलब सुंदर होता है, सुदेश तो इसमें विशेषता बता रहा है। सुपुरुष, कुपुत्र, कुराजा, तो ये सभी क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है। तो ये सभी किसके उदाहरण हो जाएंगे, ये सभी कर्मधारय समास के उदाहरण हो जाएंगे। घन श्याम, यह अक्सर पूछा जाता है पेपर में। घन श्याम चंद्रमुखम कमल कोमलम, तो ये अक्सर पूछा जाता है। चंद्र मुख चंद्र नरसिंह आम्र वृक्ष, तो ये पूछे जाते हैं। तो इसको आप क्या करिए, एक से दो बार तीन बार आप दोहरा लीजिए, अन्यथा आप इनके उदाहरण के रफ पे नोट्स भी बना सकते हैं ताकि आप कम समय में कुछ समय में रिवीजन कर सकें, आप तुरंत तुरंत भी इसको देख सकें। अब देखिए अगला समास जो है हमारा द्वंद्व समास। तो ट्रिक्स वगैरह तो हम बताए नहीं है, तो ट्रिक्स वगैरह कोशिश करेंगे कि छोटे छोटे वीडियोस क्लिप बना करके और डाल दें चैनल पे कि आप लोग इसके जो नियम है वो भी याद कर सकें। कहा जाता है कि द्वंद्व में और छिपे, यानी कि द्वंद्व समास वह समास होता है जिसमें क्या छिपा रहता है, और छिपा रहता है। और क्या रहता है, छिपा रहता है, यानी कि पड़ी पाई होती है। जैसे राम लक्ष्मण, यानी कि राम और लक्ष्मण, भीम अर्जुन, यानी कि भीम और अर्जुन। च छिपा रहता है, और का मतलब च इसमें लिया गया है, मतलब राम और भीम और अर्जुन, यानी कि भीमश्च अर्जुन, यानी कि भीम और अर्जुन। पिता च पुत्र, पिता और पुत्र। नरश्च नारी, यानी कि नर और नारी। और छिपा है इसमें, तो और का प्रयोग Hindi यदि रहेगा तो उसमें और का प्रयोग होगा, लेकिन ये संस्कृत है तो संस्कृत में क्या प्रयोग होगा, च का प्रयोग होगा। तो ये अक्सर परीक्षाओं में हरिहरो लक्ष्मण, राम लक्ष्मणो, भीमार्जुनो, पिता पुत्रो, नर नारियो, रामकृष्णो, बाल वृद्धो, ये अक्सर पूछा जाता रहता है। तो इनको आप दोहरा करके और चाहेंगे तो अच्छे से अच्छे नंबर गेन कर सकते हैं। देखिए इनमें से भी पूछने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। पितरो यानी कि माता पितरो, पुत्रो यानी कि पुत्र पुत्री को क्या बोला जाता है, पुत्रो। रामो यानी कि रामश्च श्यामश्च राम, यानी कि श्याम और राम। हंसो हंस, हंस और हंसिनी दोनों के लिए हंस शब्द का प्रयोग किया जा सकता है। तो इसको आप क्या करिए कि बार बार दोहराते रहिए और इसके उदाहरणों पर भी आप विशेष ध्यान दीजिए। कुछ उदाहरण और देख लेते हैं हम। उदाहरणों में देखिए यहाँ पे क्या दिखा है, अहोरात्र पितरौ गंगा यमुने हरिहरो सूर्यचंद्रो अह निरसम राधा कृष्ण ब्राह्मणों, ये अक्सर भी पूछे जाते रहते हैं। इसमें से ये जो है एग्जाम्पल अक्सर पूछे जाते रहते हैं, तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। और ये भी उदाहरण जो है अक्सर पूछे जाते रहते हैं। तो इन सभी उदाहरणों को आपको ध्यान देने की ज़रूरत है।
तो तीन जो है हम लोग समास, तीन नहीं चार समास हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। और पांचवा जो समास है उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं, कर्मधारय समास देख लेते हैं। कर्मधारय तो बताया ही गया था अभी कि जिसका पहला पद विशेषण हो तो वो क्या होता है, कर्मधारय समास होता है। और हम देखते हैं द्विगु समास। द्विगु में पहला जो पद होता है वो गणना पद होता है, यानी कि जिस समास का पूर्व पद संख्यात्मक हो, जिस समास का पहला पद क्या हो, संख्यात्मक हो, यानी कि गणना वाला हो, तो क्या होगा, द्विगु समास होगा। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, पंचगवम यानी कि पांच गांव, पांच गायों का समूह, पांच गवम मतलब पांच गायों का समूह, पंचवटी पांच वटों या वृक्षों का समूह, पंचपात्रम पांच पात्रों का समूह, पंचमृतम पांच अमृतों का समूह, पंचदिनम पांच दिनों का समूह, त्रिलोकी तीन दिनों का, त्रिलोकी यानी कि तीनों लोकों का, त्रिभुवन तीनों भुवनों का, यानी कि यहाँ पे संख्यात्मक दिया गया है। तो ये सभी जो होंगे क्या होंगे, द्विगु समास होंगे। तो उम्मीद कर रहे होंगे कि इनसे बाहर तो आने की कोई संभावना ही नहीं है कि इनसे बाहर आपके पेपर में प्रश्न पूछते। तो इन सभी को उदाहरणों को आप देखते रहिए। चतुर्फलम चार फल, अष्टाध्यायी आठ अध्याय, त्रिफला तीन फल, शताब्दी 100 वर्ष, चतुर्भुज चार भुजा, त्रिवेणी तीन छोटी छोटी धाराएं, चतुर्युगम चार युग, सप्तशती 7 सैकड़ा, सप्ताह यानी कि 7 दिन, नवरात्रम नवरात्रियों का समूह। तो ये उदाहरण और ये उदाहरण आप अच्छे से देख लीजिएगा क्योंकि इसी में से आपके प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अब देखिए अगला जो समास है बहुव्रीहि समास है। बहुव्रीहि समास जिस समास में सामासिक पदों में भिन्न किसी अन्य पद का अर्थ प्रधान होता है, यानी कि यह समास जो होता है इसमें तीसरे पद की ओर अन्य पद की ओर इशारा करता है। अन्य पद की ओर इशारा कैसे करता है, जैसे देखिए उदाहरण से हम समझते हैं। लिखा है पीताम्बर, पीताम्बर यानी कि पीला है जिसका अंबर, भगवान श्री कृष्ण, तो पीला वस्त्र धारण किए हैं, तीसरा ओर इशारा कर रहा है। लंबोदर, लंबा है जिसका उदर, यानी कि जिसका पेट क्या है, लंबा है, उदर जिसका है लंबा है, तो भगवान गणेश की ओर इशारा कर रहा है, तीसरे पर्सन की ओर इशारा कर रहा है। नीलकंठ, नीला है जिसका कंठ, तो भगवान शिव की ओर इशारा कर रहा है। तो ये तो अक्सर ही पेपर में पूछे जाते हैं तीनों, तो इन तीनों को आप देख लीजिए और तीनों को याद करने की जरूरत नहीं, आप दोहराते रहिए। देखिए श्वेतांबर इसको देख लीजिए, दामोदर देख लीजिए, श्वेतांबर साधु को बोला जाता है, दामोदर श्री कृष्ण को बोला जाता है, जितेंद्रिय मुनि को बोला जाता है। तो ये तीनों चारों जो पूछे जाते हैं ये भी पूछे जाते हैं। दशानन इसमें से अधिकतर पूछा जाता है। चतुरानन यानी कि ब्रह्मा जी पूछा जा सकता है। और क्या पूछा जा सकता है इसमें, इसमें पूछा जाता है नीलांबर, नीलांबर पूछा जा सकता है और पंचानन पूछा जा सकता है, पंचानन और नीलकंठ पूछा जा सकता है, गजानन पूछा जा सकता है। तो चक्रपाणि भी पूछा जाता है, चक्र को धारण करने वाला, वीणा पाणि पूछा जाता है, चंद्रशेखरा पूछा जा सकता है। तो इन सभी जो उदाहरण हैं इनको आप अच्छे से देख लीजिए, क्योंकि इन्हीं में से आपके प्रश्न अधिकतर चांसेस है कि बन जाएंगे। तो उम्मीद कर रहे होंगे कि जो समास का चैप्टर है वो अच्छे से आप लोग समझ लिए होंगे। तो इसको आप बार बार दोहराते रहें और हम कोशिश करेंगे कि जो टॉपिक बचे हुए हैं, चाहे वाच्य परिवर्तन का हो चाहे अनुवाद का हो, उसको भी हम कवर कराने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों तक भी शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.